Hello friends, welcome back to my YouTube channel MONA'S CORNER। कैसे हैं गाइज आप सब? तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला makeup लुक। जी हाँ, क्योंकि festive season, वेडिंग सीज़न आ गया है, तो आप लोग को भी कोई ना कोई नया लुक क्रिएट करना है, makeup लुक। तो आप लोग ये वीडियो देखिएगा। कैसा लगा मेरा वीडियो ये मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ, काफ़ी अफोर्डेबल मैं आपके साथ ये makeup लुक क्रिएट करूंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। बस शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है गाइज, अगर आप लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो please please subscribe my channel और बेल आइकन को प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए आप लोगों को। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो गाइस, सबसे पहले फेस वॉश करने के बाद मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ Joya skin care cream के साथ। ये भी एक फ्रूट क्रीम है। तो इस तरीके से इसका छोटा पैक है मेरे पास और मैं बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज़ करने वाली हूँ अपने फेस को, because I have very dry skin. और विंटर आ गया है तब तो बस पूछिए नहीं मेरे स्किन का क्या हाल हो गया है। तो इसमें मैंने अप्लाई कर लिया अपने फेस एंड नेक पे बहुत ही अच्छे से। तो गाइज़, आप सब जानते हैं कि makeup शुरू करने से पहले मॉइस्चराइजिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है गाइज़। तो इस तरीके से मैंने लगा लिया है मॉइस्चराइज़र बहुत ही अच्छे से, आप भी लगा लीजिएगा सबसे पहले। आफ्टर दिस मैं यूज़ कर रही हूँ Blue Heaven का प्राइमर, जो कि ऑल्सो वेरी अफोर्डेबल। और इस तरीके से मैं सारे प्रोडक्ट्स के नेम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर शेयर कर दूँगी ताकि आप लोग चाहें तो उसमें से आप लोग पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैं आज यूज़ करने वाली हूँ Ny bae की ये foundation कॉन्टोरिंग स्टिक। यही मेरा बेस मैं इसी से पूरा तैयार करने वाली हूँ, जो कि आप सब जानते हैं काफ़ी अफोर्डेबल है। जिनको नहीं पता है मैं बता देती हूँ। मैं इसका रिव्यू भी मेरे चैनल पे आप लोग को मिल जाएगा। बहुत ही अफोर्डेबल foundation आप इसको कह सकते हैं और इसका ये आपको पर्पल डॉट कॉम पे ही मिलती है। और देखिए इसमें बहुत सारे शेड्स आते हैं। तो इस तरीके से मैं इससे ही आज अपना बेस क्रिएट करने वाली हूँ और ये आपको हंड्रेड रुपीज़ के अंदर मिल जाएगी पर्पल डॉट कॉम पे। और इस तरीके से मैं अपने ब्यूटी ब्लेंडर से अप्लाई कर रही हूँ, वो सॉरी स्प्रेड कर रही हूँ। देख सकते हैं पूरा बेस मैंने स्प्रेड कर लिया है गाइज। और इसके बाद मैं Ny bae का ही ले रही हूँ कंसीलर और इसको मैं अपने अंडर आई एंड जहाँ पर भी मेरे डार्क पैचेस हैं और या अपनी ब्रोज़ को मैं <clears throat> हाईलाइट करने के लिए कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। और आप लोग भी इस तरह से कर सकते हैं अगर आप लोग के कोई डार्क पैचेस हैं या डार्क सर्कल्स हैं या फिर आप लोगों के कोई दाग धब्बे हैं तो आप लोग कंसीलर से हाइड कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, अगर नहीं देखा हो तो आप लोग लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा गाइज, नहीं तो मेरे चैनल पे विजिट कर लीजिएगा आप लोग। तो इस तरीके से कंसीलर को भी मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही ब्लेंड कर रही हूँ। अच्छे से कर लीजिएगा guys, it is also very important step because जब आपके डार्क सर्कल्स होते हैं तो आपको कंसीलर यूज़ करना चाहिए। और जबकि festive season है, वेडिंग सीज़न है गाइज, तो it is important to look good and beautiful. तो इस तरीके से आप मेरे वीडियोस के थ्रू अपना makeup करना सीख सकते हैं। और देखिए मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। यहाँ पे मैं बातें कर रही थी इसलिए मुझे हंसी आ रही थी, मैं अपने भाई से बातें कर रही थी।
After this guys I am using this Me On compact powder और जो कि मैंने ब्रश की हेल्प से अच्छे से थोड़ा थोड़ा लगाया है बिकॉज मैंने आपको बताया कि मेरी ड्राई स्किन है तो मैं बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट पाउडर भी यूज़ नहीं करती हूँ। तो ड्राई स्किन वालों को थोड़ा सा लिमिट में यूज़ करना चाहिए पाउडर, नहीं तो और ज़्यादा ड्राईनेस लगती है फेस पे, मुझे तो लगता है। यहाँ पे मैं ब्रोस फिल करने के लिए मेरे पास I have only one option and this is Swiss Beauty brow and gel eyeliner guys, brow powder and gel eyeliner, और इसकी हेल्प से मैं कर रही हूँ अपनी ब्रोज को फिल। गाइस मैंने और भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस अपने चैनल पे डाले हैं, ब्लॉग्स डाले हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो please check out my description box and आप लोग मेरे चैनल के MONA'S CORNER पे जा पे जाकर भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मस्कारे से भी मैंने ब्राउज को सेट किया था गाइस अपनी। अब मैं कंटूरिंग के लिए भी यूज़ कर रही हूँ Ny bae की कंटूरिंग स्टिक। ये है डार्क शेड इसका और ये सबसे डार्क शेड था इसका कंटूरिंग के लिए। मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी इसको, नोज़ की एंड फेस की कंटूरिंग अच्छे से कर लूँगी। तो आप लोग देख लीजिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रही हूँ, काफ़ी अफोर्डेबल मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ प्रोडक्ट्स। तो गाइज़ आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये एक बार मुझे कमेंट करके बताइएगा, आपको लुक कैसा लगा गाइज़। तो आप लोग बताते नहीं हैं प्लीज़, और अगर हाँ मैं आपको बता चुकी हूँ गाइज़, अच्छा लगे तो लाइक बिना करे मत जाइएगा, लाइक माई वीडियो गाइज़। और इस तरीके से देख सकते हैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही मैंने इसको कॉन्टूरिंग भी कर ली है अच्छे से। तो जिनके ब्रॉड फेस होते हैं वो लोग इस तरह से कॉन्टूरिंग कर सकते हैं। देख सकते हैं गाइज इस तरीके से अच्छे से नोज़ की फेस की कॉन्टूरिंग कर लीजिएगा। तो गाइज़ मैंने अपने चैनल पे ब्लॉग्स डाले हैं, हम लोग जब लखनऊ से बरेली गए थे, तो अगर आप लोगों ने वो जाकर नहीं देखे हैं तो please check out my videos guys. और मैं बहुत अच्छे अच्छे मैंने makeup लुक इससे पहले भी क्रिएट करे हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं आप लोग को देखना तो प्लीज़ आप लोग मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करके जाइएगा। तो गाइस देख सकते हैं इस तरीके से मैंने कॉन्टूरिंग कर ली है। यहाँ पर मैंने लिया है Swiss beauty का eyeshadow palette, इसमें है नाइन कलर्स और इसमें मैंने लिया है लाइट ब्राउन कलर गाइस। और इस तरीके से मैं ब्राउन कलर को अपने ऊपर अपर आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ, ब्लेंडिंग कर रही हूँ। बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, आप लोग ध्यान से देख सकते हैं स्टेप। और आप लोग भी ट्राई करेंगे तो आप लोग भी बहुत अच्छे से आई makeup कर सकते हैं guys, not very tough, but करते करते ही आप लोग को भी आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने पहले लाइट ब्राउन कलर से ब्लेंडिंग करी है। After this I am using this darker shade of brown और इस तरीके से मैं अपने आउटर कॉर्नर से लेते हुए इसको मिडिल लिड तक लेकर आ रही हूँ। देख सकते हैं गाइस इस तरीके से मैं फोकस कर रही हूँ अपने आउटर कॉर्नर पर, आउटर कॉर्नर पर प्लेस कर रही हूँ, उसको थोड़ा सा वो कर रही थी मैं blend. After this I am using this copper shade, ये भी इसमें बहुत अच्छा सा शेड है, कॉपर कलर का है, ये बहुत ही प्यारा शेड लग रहा था मुझे, लाइट कलर। तो मैं उसको इनर से लेकर मिडिल लिड तक ला रही हूँ इस कॉपर शेड को, देख सकते हैं आप। तो आपके आउटर कॉर्नर पर हो जाएगा डार्क शेड और आपके इनर कॉर्नर से मिडिल लिड तक हो जाएगा लाइट शेड। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा था अपना combination. After this I am applying यही brown shade on my lower lash line. देख सकते हैं इस तरीके से मैंने ब्राउन शेड लगा लिया है। आफ्टर दिस मैं हाईलाइट कर रही हूँ अपने इनर कॉर्नर को। इसको भी मैंने इसी पैलेट में से हाईलाइट किया है। ब्रो बॉन को भी मैं हाईलाइट कर रही हूँ इसी पैलेट में से, जो लाइट शेड दे रखा है इसमें सिल्वर कलर, तो गाइज उससे मैंने अपने ब्रो बॉन को हाईलाइट कर लिया। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं गाइज। तो ये मेरा इतना आई makeup हुआ है अभी। After this I am using Ny Bae liquid eyeliner black colour, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है और ये मुझे काफ़ी पसंद है बिकॉज इट्स वेरी जेड, मतलब जेट जेट ब्लैक कलर। ये काफ़ी इसका कलर जो है बहुत ही अच्छा लगता है मुझे, काफ़ी जेट ब्लैक है और इसको भी मैंने अप्लाई कर लिया है। विंग्ड आईलाइनर मैंने क्रिएट किया है गाइज। आईलाइनर के ऊपर भी मैंने एक वीडियो सेपरेट बनाया है कि आप आईलाइनर कैसे लगाएं, तो वो भी अगर आपने नहीं देखा हो तो लिंक देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में। इसके बाद मैं अपने इनर कॉर्नर की तरफ से ले जाते हुए उसको इस तरीके से लगा रही हूँ। देख सकते हैं आप लोग। थोड़ा आपको इस तरह से आई makeup करेंगे तो आपकी आईज थोड़ी सी बड़ी लग सकती हैं। और फिर पूरी लैश लाइन पे मैं हल्की सी लाइन लेके जा रही हूँ, बिल्कुल पतली सी, और मैंने नीचे भी लगा लिया है लाइनर। इसके बाद मैं गाइज अपना मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, Maybelline फिट Maybelline का कोलोसल मस्कारा, और इससे मैं अपने अपर लैशेस को कर्ल कर रही हूँ गाइज। मस्कारा आप सब जानते हैं कि आई makeup में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और लोअर लैशेस को भी मत भूलिएगा guys, because it's a very important step in eye makeup also. और यहाँ पे मैं Ny Bae की ही white kajal यूज़ कर रही हूँ और अप्लाई कर रही हूँ Bella voste का lip crayon. इसको शार्प करना था गाइज, अभी तक मैंने शार्प नहीं किया है, बड़ी मुझे प्रॉब्लम हुई थी इसे अप्लाई करने के लिए, अचानक मैंने यूज़ कर लिया because I love this colour. सारे प्रोडक्ट्स के नेम मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। After this I am using highlighting highlighter sorry colours queen का हाईलाइटर जो कि मेरा मैंने यूज़ किया है। देख सकते हैं आप लोग, इस तरीके से हाईलाइट कर लीजिएगा अपने फेस को, मतलब जहाँ जहाँ आपको हाईलाइट करना है। देख सकते हैं इस तरीके से आप लोग को हाईलाइटिंग करनी है अपने फेस पे। इसके बाद आप लोग makeup सेटिंग स्प्रे यूज़ कर लीजिएगा, चाहे वेडिंग सीज़न हो चाहे festive season हो, ये लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है अगर आप लोग क्रिएट करेंगे तो। बस इसके बाद देख सकते हैं मेरा final look, it is my final look guys. मैंने इसको पेयर किया है एक ब्राइट कलर के चोकर के साथ बिकॉज मेरी कुर्ती काफ़ी लाइट शेड की, मतलब ग्रे शेड की है, उसमें फॉयल प्रिंट प्रिंट है गोल्डन कलर से। That's why I am using coloured choker and earrings. तो देख सकते हैं गाइस कितना बढ़िया सेट लग रहा है इस कुर्ती के संग, कितना अच्छा मैच हो रहा है क्योंकि वो सोबर है। और और इस तरीके से हमने इसमें कलर भी ऐड कर लिया अपने पूरे लुक में। तो गाइस देख सकते हैं कितना ऑल ओवर लुक अच्छा आया है बिकॉज हमने इसमें काफ़ी बैलेंस रखा है makeup में एंड फेस्टिव लुक भी है और आप करवा चौथ भी है जैसे कि आज सबको पता है। तो all beautiful ladies happy Karva Chauth. And अगर आप लोग को मेरा ये makeup लुक अच्छा लगे तो आप लोग इसके संग भी आप इसको भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके साथ आप बिंदी एंड सिंदूर ऐड कर लीजिएगा। तो गाइस कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। Till then bye bye, take care, see you soon.